तो दोस्तों, हमारी कश्मीर सीरीज का सीजन टू जारी है। इसके अभी तक दो एपिसोड आ चुके हैं। एपिसोड एक में कश्मीर कैसे पहुंचे और एपिसोड दो में श्रीनगर के बारे में डिटेल दी थी। उसी को जारी रखते हुए इस एपिसोड तीन में उस जगह की बात करेंगे जहां पूरी दुनिया में दूसरे नंबर की सबसे ज़्यादा ऊंचाई वाला रोपवे है, जिसको दुनिया के साथ सबसे अच्छे स्कीइंग करने वाले स्थानों में से एक माना गया है। वो जगह है गुलमर्ग। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गुलमर्ग कैसे पहुँचे, सस्ते में कैसे घूमें, होटल कहाँ मिलेगा, कुल खर्चा हमारा कितना आएगा। गुलमर्ग के इन स्थानों को भी देखेंगे जैसे गोंडोला, शिव मंदिर, गोल्फ कोर्स, खिलनमर्ग, strawberry valley, Saint Mary church, Apharwat peak, टंगमर्ग, Baba Reshi और द्रंग। ठीक है, अब हम श्रीनगर से गुलमर्ग की ओर बढ़ रहे हैं जो कि यहाँ से पचास किलोमीटर आगे है। देखिए, श्रीनगर सी लेवल से एक हज़ार पाँच सौ पिचासी मीटर के हाइट पर है और गुलमर्ग है दो हज़ार सात सौ तीस मीटर पर। मतलब कि पचास किलोमीटर के सफ़र में आपको सफ़र में आपको ग्यारह सौ पैंतालीस मीटर की चढ़ाई चढ़नी है। इसमें श्रीनगर से टंगमर्ग अड़तीस किलोमीटर का रास्ता तो मैदानी है, बाकी टंगमर्ग से गुलमर्ग बारह किलोमीटर के रास्ते में ही आपको पहाड़ देखने को मिलेंगे। दोस्तों, ये जो जगह है ना टंगमर्ग, इसका लोग अलग अलग उच्चारण करते हैं। कुछ लोग इसे कहते हैं तंगमर्ग और कुछ कहते हैं तनमर्ग। इंग्लिश में ये है T A N G M A R G, तो आप अपने हिसाब से उच्चारण कर लेना। अब बात कर लेते हैं कि श्रीनगर से गुलमर्ग पहुंचना कैसे है। तो देखिए, अगर आप फोर सीटर प्राइवेट टैक्सी या कार से जाना चाहते हैं तो श्रीनगर से गुलमर्ग सेम डे जाना और आना उसके लगेंगे करीब दो हज़ार रुपये। और अगर एक रात गुलमर्ग में रुककर अगले दिन श्रीनगर वापस आते हैं तो उसका मान लीजिए तीन हज़ार रुपये। और अगर केवल वन वे जाना है श्रीनगर से गुलमर्ग तो कार के लगेंगे करीब बारह सौ रुपये। और ज़्यादा सस्ती यात्रा करनी है तो भैया फिर शेयर वाली टैक्सी कर लीजिए श्रीनगर से, वो दो सौ रुपये पर पर्सन में के हिसाब से आपको पहुंचा देगी गुलमर्ग। श्रीनगर से गुलमर्ग आना और जाना शेयरिंग टैक्सी में हो जाएगा चार सौ रुपये में। और अगर और भी ज़्यादा सस्ती चाहिए तो फिर भैया मिलेगी आपको बस, करीब साठ रुपये में वो आपको श्रीनगर से तंगमर्ग पहुंचा देगी। फिर इसके बाद टंगमर्ग से गुलमर्ग के लिए दूसरी बस पकड़नी होगी आपको, जिसका किराया है चालीस रुपये। मतलब कि आप बस से सौ रुपये में गुलमर्ग पहुंच जाओगे। अब हम श्रीनगर से अड़तीस किलोमीटर चलकर टंगमर्ग पहुंच चुके हैं। गुलमर्ग यहाँ से बारह किलोमीटर है। अब आप पूछ सकते हैं कि टंगमर्ग में बस चेंज क्यों होती है? वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर यूनियन काम करती है। अगर आप अपनी खुद की कार से भी आएंगे ना और वो जम्मू कश्मीर से बाहर के नंबर की है तो यहाँ पर आपको चालीस रुपये की पर्ची कटवानी होगी, तभी आप आगे जा पाओगे। लेकिन अगर आप सर्दियों में आ रहे हैं ना तो टंगमर्ग में कार के पहियों पर चैन जरूर बंधवा लेना यार, क्योंकि सड़क पर फैली रहती है बर्फ़, उस कारण होती है फिसलन। तो फिसलन से बचने के लिए यहाँ पर कार के पहियों पर लगाई जाती है चैन।
कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि रेंट की कार से आप आते हैं तो वो श्रीनगर से टंगमर्ग तक ही आएगी, फिर उसके बाद टंगमर्ग से गुलमर्ग के लिए चेंज करनी होगी दूसरी कार। पर भाई हमारे साथ तो ऐसा ना हुआ। हमें श्रीनगर से प्राइवेट टैक्सी मिली थी, अंधेरा होने लगा था धीरे धीरे धीरे, तो हम टंगमर्ग में ही रुक गए थे। अगले दिन उसी टैक्सी से हम गुलमर्ग पहुँचे थे, कोई चेंज वगैरह नहीं हुई, मतलब किसी यूनियन ने हमें नहीं रोका, पता नहीं जो भी कारण रहा होगा। दोस्तों टंगमर्ग से कश्मीर की कुछ जगह काफ़ी नज़दीक पड़ती हैं, जैसे बारामूला यहाँ से है चौंतीस किलोमीटर, सोपोर है बत्तीस किलोमीटर और उड़ी है सत्तर किलोमीटर। उड़ी का तो नाम सुना ही होगा ना, इस नाम से एक ज़बरदस्त फिल्म भी आई थी। टंगमर्ग से साढ़े तीन किलोमीटर की दूरी पर एक और बहुत शानदार जगह है, वो है द्रंग वाटरफॉल। उसके बारे में आपको आगे बत, आगे बताएंगे। टंगमर्ग में नीचे जो आप पेड़ देख रहे हैं ना, ये ये है सेब के पेड़। अभी तो खैर इनका मौसम नहीं है, पर अगर आप सेबों से लदे हुए पेड़ देखना चाहते हैं तो सितंबर से अक्टूबर आपके लिए ठीक रहेगा। यहाँ पर रुकने के लिए काफ़ी सारे होटल हैं, गुलमर्ग के मुकाबले यहाँ सस्ता मिल जाएगा कमरा। मित्रों, ठगी से बचने के लिए एक बहुत ज़रूरी बात कि भाई जब हम यहाँ गए थे तो हमारा ड्राइवर आमिर बहुत हरामी था भाई साहब, उसने हमसे बहुत सारे रुपए ऐंठ लिए। हमारे पास उसकी शक्ल की वीडियो तो है, उसके चेहरे की, पर हम यहाँ दिखाएंगे नहीं, क्योंकि उसकी भी रोजी रोटी का सवाल है यार, क्यों किसी के पेट पर लात मारो। हमने उसे माफ़ कर दिया कि जा जी ले अपनी ज़िंदगी तू। उसने हमारे साथ क्या ठगी की थी, अगर आपको ये सब जानना है तो कश्मीर का सीज़न वन देखिए, वहाँ पर इसके बारे में हमने बताया हुआ है। आप बस इतना समझ लीजिए कि ड्राइवर के कहने से होटल में जो है कोई भी कमरा ना लीजिए। होटल वालों से उनका कनेक्शन रहता है कि हम आपके पास टूरिस्ट लेकर आएंगे और आप हमें इतने रुपए दे दे देना। होटल वाले भी कहते हैं चलो कुछ ना से तो कुछ सही। देखिए कुछ हद तक तो ये ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, पर जब ये इतने ज़्यादा रुपए मांग लेते हैं एक लिमिट से बहुत ज़्यादा, तो फिर दिक्कत होने लगती है। उसने कहा था कि यहाँ दस हज़ार रुपये से जो है नीचे का कमरा मिलेगा ही नहीं, जबकि हमने यहाँ उतरकर जब मालूम किया आसपास के होटल में तो वो एक हज़ार रुपये में भी यहाँ पर कमरा मिल रहा था। तो देखिए कहाँ पर दस हज़ार और कहाँ पर एक हज़ार। आमिर ने तो एक जीरो और बढ़ा दिया था। खैर छोड़ो, आगे बढ़ते हैं। अगर आप विंटर में आ रहे हैं ना तो बर्फ़ पर चलने के लिए यहाँ पर आपको दो सौ से ढाई सौ रुपये में कोट और जूते वगैरह मिल जाएंगे। वैसे यहाँ से अगर आप ना भी लोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि वो आपको गुलमर्ग में बड़े आराम से मिल जाएगी। तो चलें अब हम टंगमर्ग से गुलमर्ग की ओर बढ़ रहे हैं, जो कि यहाँ से बारह किलोमीटर है। और रास्ता देखिए कितना खूबसूरत है। चलते चलते गुलमर्ग के बारे में थोड़ा बहुत और जान लेते हैं। दोस्तों हिमालय के पीर पंजाल रेंज में बसा गुलमर्ग बारामूला जिले में है। इसका पहला नाम था गौरीमर्ग। गौरी भगवान शिव जी की पत्नी पार्वती जी का एक दूसरा नाम है। सोलहवीं शताब्दी में यूसुफ शाह चक ने इसका नाम बदलकर गुलमर्ग कर दिया था। यहाँ गुल का अर्थ बताया गया है फूल और मर्ग का है मैदान, मतलब कि फूलों का मैदान, अंग्रेजी में कहे तो मेडो ऑफ फ्लावर्स।
गुलमर्ग दो चीज़ों के लिए जाना जाता है, एक तो स्कीइंग के लिए और दूसरा गोंडोला के लिए। स्कीइंग को बढ़ावा देने के लिए उन्नीस सौ अड़तालीस में यहाँ पर भारतीय सेना ने स्की स्कूल बनवाया, जो अब हो चुका है हाई एल्टीट्यूड वारफेयर स्कूल। उन्नीस सौ अड़सठ में स्कीइंग और माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट की स्थापना की गई। उन्नीस सौ अस्सी में फ्रांस के सहयोग से यहाँ पर हेली स्कीइंग की शुरुआत हुई। अमेरिकी news channel C N N आज गुलमर्ग को जो है पूरी दुनिया में स्कीइंग करने के सात सबसे अच्छे स्थानों में से एक मानता है। गुलमर्ग में कई बॉलीवुड मूवीज के कुछ पार्ट्स की शूटिंग यहाँ पर हो चुकी है, जैसे उन्नीस सौ तिहत्तर में ऋषि कपूर और डिम्पल कपाड़िया की फिल्म बॉबी का गाना हम तुम एक कमरे में बंद हो और चाबी खो जाए यहीं पर शूट हुआ था। वैसे यार सर्दियों में यहाँ इतनी ज़्यादा ठंड होती है कि चाबी खो जाए ना तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अगर वो खो जाएगी तो अंदर तो बड़े रहोगे कमरे में, बाहर निकल कर ठंड तो ना लगेगी। आप वो डायलॉग अक्सर अपने व्हाट्सअप स्टेटस पर लगाते होगे कि बाईस तक पढ़ाई, पच्चीस तक नौकरी, छब्बीस तक छोकरी वगैरह वगैरह वाला। तो वो फिल्म थी दो हज़ार तेरह की ये जवानी है दीवानी, उसके भी कुछ सीन यहाँ पर शूट हुए थे गुलमर्ग और मनाली में। इसके अलावा फैंटम, जब तक है जहाँ, अय्यारी, मिशन कश्मीर का गाना बुमरो बुमरो यहाँ पर फिल्माया जा चुका है। तो देखिए हम गुलमर्ग में एंटर कर चुके हैं, थोड़ी बहुत भीड़ भाड़ है। बस और शेयरिंग टैक्सी आपको यहीं तक लाकर छोड़ेंगी, इसके बाद आपको आगे पैदल ही जाना होगा। यहाँ रेस्टोरेंट और ए टी एम है, जो भी आपको खाना हो या पैसे निकालना हो देख लेना। दोस्तों गुलमर्ग में होटल काफ़ी महंगे होते हैं। अगर आप सिंपल वाला भी लोगे ना, साधारण सा कोई कमरा, तो वो पंद्रह सौ रुपये में आपको मानकर चलिए। इसलिए अगर आपको कम बजट वाला चाहिए ना सस्ता, तो इसी के आसपास ले लीजिए। अगर यहाँ से डेढ़ किलोमीटर आगे गोंडोला के पास लोगे तो भैया बहुत ज़्यादा महंगे होंगे वो, ठीक है। और लेकिन अगर गुलमर्ग में नहीं ले रहे तो टंगमर्ग में ले लीजिए, जैसे हमने पहले बताया, वहाँ भी सस्ता मिल जाएगा। ये जितने भी आप यहाँ होटल के बोर्ड देख रहे हैं ना, सब ये गोंडोला के पास ही हैं। गोंडोला मतलब रोपवे या केबल कार, और पच्चीस सौ रुपये से ऊपर से शुरू होते हैं ये। और विंटर में आएंगे ना तो एडवांस बुकिंग करके ज़रूर आना, वरना यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलेगा। यहाँ दर दर ठोकरे खाते हुए मिलोगे। हमने भी जो है भैया काफ़ी, हम आए थे जनवरी में, तो काफ़ी छानबीन करने के बाद हमें ये पाँच हज़ार रुपये में कमरा मिला था। अब सोचिए कितना महंगा पड़ गया, जबकि हम ढाई हज़ार में भी यहाँ ले सकते थे अगर एडवांस बुकिंग करके आते तो, दो ढाई हज़ार रुपये में भी। पर क्या करें भैया, रुकना तो था ही, तो हमने ये ले लिया। अंधेरा होता जा रहा था। अगर आपको ये रुपये ज़्यादा लग रहे हैं ना, पाँच हज़ार रुपये, वैसे यार ज़्यादा तो है ही, लेकिन अब जो मैं आपको होटल के रेट दिखाऊंगा ना, उसके सामने तो ये कुछ भी नहीं लगेंगे। उनके रेट इतने ज़्यादा हैं जिनका देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो ये देखिए गुलमर्ग गोंडोला के पास है Khyber Himalayan resort and spa. इसका यहाँ पर एक नाइट का चार्ज है बावन हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये से कमरा शुरू हो रहा है। इसके बाद छियासी हज़ार दो सौ पचास रुपये, फिर है एक लाख तैंतालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये, और लास्ट वाले ने तो भाई साहब छप्पर ही फाड़ दिए, ये दो लाख सतासी हज़ार पाँच सौ रुपये में एक कमरा है, एक रात रुकने के लिए।
और इन्हें फिक्स मत समझ लेना यार कि बस यही बात ख़त्म हो जाएगी, भैया इसमें अठारह परसेंट जी एस टी भी जुड़ेगा, तो वहाँ आप लगा लिए कितना पहुँच जाएगा ये। मतलब इनके जी एस टी में ही अगर हम चाहें तो यहाँ आराम से चार दिन घूमेंगे, खाएंगे पिएंगे और वापस भी चले जाएंगे चार दिन में इनके जी एस टी जी एस टी में। अबे ये कमरा दे रहे हो या प्लॉट बेच रहे हो? तुम्हारे होटल के कमरे फुल भी होते होंगे या बस ऐसे ही मजाक कर रहे हो? पर भैया इन्हें भी पता है कि कुछ लोगों के पास इतना ज़्यादा रुपया पैसा है, वो तो ले ही लेंगे। हम और आप तो इनके रेट सुनकर ही भाग जाएंगे कि भाई ऐसी भी क्या जल्दी है यार, श्रीनगर से हम जल्दी उठेंगे सुबह को, गुलमर्ग पहुँचेंगे, पूरा दिन घूमकर फिर वापस शाम को श्रीनगर पहुँच जाएंगे। अगर आपका बजट कम है ना तो भी आप ऐसा ही कीजिए सर्दियों में। इतना कुछ काफ़ी है या कुछ और दिखाऊं बताओ? चलिए थोड़ा और सस्ता दिखा देता हूँ। यहाँ पर ग्रांड मुमताज़ में जो कमरा है उसका किराया है एक दिन का अठारह हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये। भाई मेरे से ना दिखाया जा रहा है ये इतने महंगे होटल, आप खुद ही देख लीजिए। यहाँ पर मैं आपको कुछ होटल की लिस्ट दिखा देता हूँ कि इसमें एक रात रुकने के जो है कितना आपको चार्ज देना होगा। ये पूरी लिस्ट आपके सामने है, उस हिसाब से जो भी आपको बजट हो आप देख लेना। अब चूंकि हमारी वीडियो सबके लिए होती है तो ऊपर के मुकाबले कुछ हम कम बजट के होटल आपको दिखा देते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा जम्मू कश्मीर सरकार की website J K T D C dot co dot in. इससे जम्मू कश्मीर के जो होटल हैं ना उनकी बुकिंग होती है। जैसे हमें यहाँ पर गुलमर्ग का देखना है तो वो सर्च कर लीजिए। यहाँ पर रूम टाइप में कई तरह के रूम आपको शो हो रहे हैं। इसमें डिलक्स रूम और डिलक्स सूट, इसका रेट है दो हज़ार तीन सौ बावन रुपये पर डे का। इससे ऊपर जाते हैं तो वन बेडरूम कॉटेज डिलक्स वाला ले लीजिए, उसका पड़ेगा तीन हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये और टू बेडरूम का होगा पाँच हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपये पर नाइट। इसके अलावा और भी ज़्यादा महंगे चाहिए तो वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। वेबसाइट पर कमरों के फ़ोटो दिखाए गए हैं, आप यहाँ पर देखकर तसल्ली कर लेना कि ये आपके लिए ठीक हैं या नहीं, या आप इनके लिए ठीक हैं या नहीं, जो भी कुछ है। और ये सब गुलमर्ग गोंडोला के आसपास ही है। दोस्तों मैं एक बार फिर दोहरा देता हूँ कि विंटर में यहाँ रूम का रेट काफ़ी बढ़ जाता है, गर्मियों में भले ही थोड़ा कम हो जाए पर एकदम से सस्ता किसी भी मौसम में यहाँ आपको नहीं मिलेगा। सस्ता चाहिए तो या तो टंगमर्ग में ले लीजिए जहाँ हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगा, और या फिर गुलमर्ग मेन मार्केट के आसपास, वहाँ पंद्रह सौ से पच्चीस सौ रुपये में मिल जाएगा। बाकी डिपेंड करेगा कि अवेलेबिलिटी और आपकी सौदेबाजी करने की क्षमता कितनी है। एक और सूचना कि दिसंबर से फरवरी के बीच आ रहे हैं तो सर्दी से बचने के लिए कमरे में हीटर, इलेक्ट्रिक बेड और गीजर वगैरह ज़रूर चेक कर लेना, क्योंकि भैया बड़ी ठंड होती है रात को। यहाँ पर बर्फ़ पर हुड़दंग काटने हैं, मस्ती करनी है तो दो सौ से ढाई सौ रुपये के बीच कोट और जूते वगैरह आपको मिल जाएंगे। चलिए गोंडोला की बात हम बाद में करेंगे, पहले गुलमर्ग में कुछ घूमने की जगहों के बारे में जान लेते हैं। जैसे ही आप गुलमर्ग में एंटर करोगे ना तो वहाँ पर ये एक बड़ा सा मैदान दिखाई देगा, ये गोंडोला तक फैला हुआ है।
अभी तो यहाँ चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ है, जब बर्फ़ नहीं होती ना तो यहाँ पर हरी घास और फूल आपको खिलते हुए मिल जाएंगे। ये करीब दो किलोमीटर लंबा मैदान है जहाँ देखने की काफ़ी सारी जगह हैं, जैसे शिव मंदिर, गोल्फ कोर्स, स्ट्रॉबेरी वैली, खिलनमर्ग और सेंट मैरी चर्च। इनको हम बाद में देखेंगे, पहले बात कर लेते हैं कि विंटर के समय अगर यहाँ आ रहे हैं तो क्या क्या देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पर ये कर सकते हैं जो हम कर रहे हैं, इसको कहते हैं स्लेज। इसमें आप एक लकड़ी की बनी हुई चीज़ पर बैठते हैं और ये लोग इसको आगे से खींचते हैं। यार इस पर बैठकर हमें थोड़ा बहुत अजीब सा तो लग रहा था कि वो हमारा वज़न खींच रहे हैं, हम आराम से बैठे हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि ये हमारा रोज़ का काम है, इसी से आमदनी होती है, तो कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, आप बेझिझक इस पर बैठ जाओ, हमें कोई संकोच नहीं है। हमने भी सोचा चलो यार थोड़ा एक्सपीरियंस भी हो जाएगा और इनकी थोड़ी इनकम भी। ऐसे बैठने में तो कुछ मज़ा नहीं आ रहा था, पर जब ये बर्फ़ पर ढलान से नीचे फिसले थे ना इस स्लेज से, तो उसमें काफ़ी मज़ा आता है। तो ये आपके ऊपर है कि आपको ये करनी है या नहीं करनी। यहाँ ये स्लेज के एक हज़ार से बारह सौ रुपये तक बताएंगे, लेकिन आपको खूब दबा कर सौदेबाजी करनी है कि भाई ठीक लगाओ ठीक लगाओ, तो ये दो सौ तीन सौ रुपये में आराम से मान जाएंगे। जैसे हमने श्रीनगर में बताया था कि अगर किसी चीज़ के रेट फिक्स नहीं है तो जितने भी वो बताएं उसके एक तिहाई करके ही दीजिए, लेकिन गुलमर्ग में वो रेट आपको करने हैं एक चौथाई। जैसे दो हज़ार बता रहे हैं तो आप सिर्फ पाँच सौ रुपये ही दीजिए। मतलब ठगी से बचने के लिए जो है खूब मोल भाव कीजिए भैया, ऐसे ही आप कश्मीर में सरवाइव कर पाओगे, वरना जो है यहाँ से लुट कर ही जाओगे। इतने ये यहाँ पर रेट बताते हैं। हम दोनों से प्यार प्यार में इन्होंने पाँच हज़ार रुपये ऐंठ लिए कि हम आपको ये कराएंगे वो कराएंगे, ऐसे दिखाएंगे वैसे दिखाएंगे, एक्टिविटी वगैरह वगैरह जो भी कुछ था। मतलब मीठी मीठी बातें करके ये आपसे इतने रुपए निकलवा लेंगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा। अब बताओ इन्होंने हमें क्या कराया, बस दोनों को स्लेज पर बैठा दिया और इस खुले से मैदान में वो दिखाया जो हम बिना किसी गाइड के भी आराम से देख सकते थे, आराम से देख सकते थे, जैसे कि मंदिर, चर्च, स्ट्रॉबेरी वैली और गोल्फ कोर्स, सब कुछ ये आसपास ही मिल जाएंगे आपको। देखिए मैं इनके पेट पर लात नहीं मार रहा और ना ही आपसे ये कह रहा है कि इनका कोई भी पैकेज मत लीजिए, ये इनकी रोजी रोटी का सवाल है, ठीक है। पर यार एक जायज़ रेट हो उसे देने में कोई दिक्कत नहीं है, पर ये जब हद से ज़्यादा बढ़ जाए ना तो थोड़ा जेब ढीली हो जाती है और सोचना पड़ता है। जहाँ पाँच सौ रुपये में आराम से काम चल सकता है ना, ये मांगेंगे डायरेक्ट पच्चीस सौ रुपये। तो हर कोई तो भैया मोल भाव करने में एक्सपर्ट होता नहीं है, तो वो बेचारा यहाँ से लुट कर चला जाता है। तो अगर आपका बजट कम है तो किसी गाइड वगैरह करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इस पूरे एरिया में आप फ्री में आराम से घूम सकते हैं। कुछ एडवेंचर एक्टिविटी करोगे तो उसके तो रुपये आपको अलग से देने ही होंगे।
इसी मैदान में थोड़ा आगे चलकर खिलनमर्ग नाम से एक जगह है जहां विंटर में स्कीइंग कर सकते हैं। स्कीइंग के लिए तो गुलमर्ग जाना ही जाता है यार। जैसे कि मैंने पहले पहले बताया कि ये दुनिया के टॉप सेवन बेस्ट स्थानों में से एक है जहां स्कीइंग के लिए अच्छी सुविधा है। ये ढलान है। यहाँ ये बता रहे थे कि खिलनमर्ग का नाम ही स्कीइंग के खेल के कारण हुआ है। यहाँ स्कीइंग करने के एक घंटे के आपसे दो हज़ार रुपये तक मांगेंगे, लेकिन याद रखिएगा कि पाँच सौ रुपये से एक भी रुपये ऊपर नहीं देना है। थोड़ी बहुत बातचीत करोगे ना तो ये एडजस्ट कर लेंगे। स्केटिंग के भी इतने रुपये लगेंगे। अगर आपने पहले कभी ये एक्टिविटी नहीं की है ना स्कीइंग वाली, तो भाई साहब एक बार ज़रूर करके देखिएगा, क्योंकि भले ही आप गिरोगे, उठोगे, रपटोगे, जो भी कुछ होगा, थोड़ी बहुत चोट वगैरह लगेगी, लेकिन बड़ा मज़ा आएगा इसे करने में। और भी ज़्यादा आपको ढलान चाहिए, एडवेंचर चाहिए स्कीइंग वाला, तो भैया वो गोंडोला फेज़ वन के आसपास आपको मिल जाएगा। क्योंकि वहाँ ऊंचाई ज़्यादा है तो वहाँ से मज़ा भी ज़्यादा आएगा। लेकिन अगर गोंडोला पर नहीं जाना है तो नीचे ही कर लीजिए। यहाँ पर जब यहाँ पर बर्फ़ नहीं होती तो ये पूरा मैदान जो है फूलों और घासों से घिरा रहता है, इसीलिए तो गुलमर्ग का नाम रखा गया है। उस दौरान घुड़सवारी होती है, तो अगर आपको घोड़े पर बैठना है गर्मियों में तो उसके पाँच सौ रुपये आपको लग जाएंगे। अब इस खुले मैदान में जो स्थान हम आगे देखेंगे ना, उसके बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। इनमें सबसे पहले आएगा महारानी मंदिर, जिसको जो है शिव मंदिर, महालक्ष्मी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। कश्मीर के बचे हुए मंदिरों में से एक मंदिर यहाँ पर फेमस है, जो कि आप देख रहे होंगे कि मैदान के बीचों बीच थोड़ी ऊंचाई पर बना हुआ है। ये मंदिर है एक सौ सात साल पुराना, भगवान शिव जी और पार्वती जी को समर्पित, जिसको महारानी मंदिर, महालक्ष्मी मंदिर और शिव मंदिर भी बोला जाता है। मंदिर देख रहे हैं कि आपकी कितना खूबसूरत है। यहाँ पर उन्नीस सौ चौहत्तर में राजेश खन्ना और मुमताज़ की एक फिल्म आई थी आपकी कसम, उसका गाना जय जय शिव शंकर कांटा लगे ना कंकड़ यहीं पर शूट हुआ था। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस मंदिर में जो पुजारी है वो मुस्लिम है, उसका नाम है गुलाम मोहम्मद। ये मंदिर उन्नीस सौ पंद्रह में हरि सिंह की पत्नी महारानी मोहिनी बाई सिसोदिया जी ने बनवाया था, जो कि जम्मू कश्मीर के महाराजा हरि सिंह की पत्नी थी। दो हज़ार इक्कीस में इंडियन आर्मी ने मंदिर में हुई कुछ टूट फूट को यहाँ पर ठीक कराया था, जिस कारण आज ये मंदिर और भी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। मंदिर के अंदर शिवलिंग बना है। मंदिर से करीब छह सौ मीटर की दूरी पर आपको एक गोल्फ कोर्स बना हुआ मिल जाएगा। गोल्फ कोर्स तो आप समझते होंगे ना कि किसे कहते हैं। अरे वही जो डंडे से गेंद को मारकर उसको गड्ढे में गिराया जाता है। गुलमर्ग के इस गोल्फ कोर्स में अठारह गड्ढे मतलब छेद हैं। इसकी खासियत यह है कि ये सी लेवल से दो हज़ार छह सौ पचास मीटर की हाइट पर बना है और इस ऊंचाई पर यह दुनिया का सबसे बड़ा गोल्फ कोर्स का मैदान है। अंग्रेज़ों ने उन्नीस सौ चार में इसे बनवाया था और उन्नीस सौ बाईस में पहला गोल्फ कोर्स टूर्नामेंट यहाँ पर खेला गया था।
अगर आप भी गड्ढे में गेंद डालकर खेलना चाहते हैं तो एक दिन की टेम्परेरी मेंबरशिप ले लीजिए। सुबह साढ़े आठ बजे के आसपास ही खुल जाएगा। सर्दियों में तो गोल्फ कोर्स क्या धरती भी ना दिखाई देगी यहाँ पर, इतनी ज़्यादा बर्फबारी होती है, बर्फ़ से सब ढक जाता है। अगर आपको ये करना भी है ना तो अप्रैल से नवंबर तक ही ये खुला रहता है। गोल्फ कोर्स से कुछ ही दूरी पर सेंट मैरी चर्च है, जिसको अंग्रेजों ने उन्नीस सौ दो में बनवाया था। ये काफ़ी पुराना है, इसलिए दो हज़ार तीस में और सॉरी दो हज़ार तीन में इसकी मरम्मत करवाई गई थी। दो हज़ार तीस कहाँ आएगा यार, दो हज़ार बाईस तो चल रहा है अभी। इसके बाद दो हज़ार तेरह में भी काफ़ी कुछ यहाँ पर काम हुआ था। तब उस समय यहाँ पर क्रिसमस का आयोजन किया गया था। इसका गेट लकड़ी का बना है और छत है हरे रंग की टाइलों वाली। दोस्तों चलते चलते अब हम आ गए हैं स्ट्रॉबेरी वैली की ओर। ये सेंट मैरी चर्च से ढाई किलोमीटर की दूरी पर है। इसको देखने का सही समय है मार्च से जुलाई तक का। पैदल घूमते घूमते भी आप यहाँ आराम से पहुँच जाओगे, लेकिन अगर घोड़े पर बैठने का शौक है तो पाँच सौ रुपये के आसपास यहाँ पर आपको लग जाएंगे, और पैदल जाओगे तो आधे से एक घंटे में बिल्कुल आराम से पहुँच जाओगे। ऐसा नहीं है कि स्ट्रॉबेरी वैली का यहाँ पर बहुत बड़ा बाग है, एक छोटा सा ही बगीचा है, आप चाहे तो यहाँ पर जा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको पुरानी चीज़ें देखने का शौक है तो गोल्फ कोर्स से दो किलोमीटर दूर बना है महाराजा पैलेस। एंट्री फीस है चालीस रुपये। इसको हरि सिंह पैलेस के नाम से भी जाना जाता है। इसमें डोगरा शासक के इतिहास की झलक आपको देखने को मिल जाएगी और भी काफ़ी कुछ ऐतिहासिक चीज़ें रखी हुई हैं, तो ऐतिहासिक स्मारक के तौर पर यहाँ आप जा सकते हैं। तो देखा दोस्तों, गुलमर्ग के इस मैदान में सब कुछ आपको आसपास ही देखने को मिल जाएगा। कहीं कुछ गाइड या पैकेज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप आराम से यहाँ पर खुद अकेले भी घूम सकते हैं। हाँ, अगर आपके पास रुपया ज़्यादा है या अकेले घूमने में संकोच है या फिर ट्रैकिंग वगैरह करनी है तो पैकेज ले सकते हैं। सब आपके ऊपर है, जैसा आपको ठीक लगे। अब गुलमर्ग की ऐसी जगह की ओर चलते हैं जिस कारण ये पूरी दुनिया में फेमस है, और ये है गोंडोला, जिसे इंग्लिश में कहते हैं केबल कार या रोपवे, लेकिन भैया हम तो अपनी देसी भाषा में इसे कहते हैं उड़न खटोला। ये शिव मंदिर से करीब दो किलोमीटर की दूरी पर है। खास बात यह है कि लंबाई और चौड़ाई के मामले में ये एशिया में पहले नंबर पर है और दुनिया में है दूसरे नंबर पर। वो सब बाद में जानेंगे, पहले हम अपने होटल से गोंडोला के टिकट काउंटर की ओर चलते हैं। दोस्तों ध्यान रखिए कि यहाँ भी गाइड और पैकेज वाले आपको बहुत सारे मिल जाएंगे और वो भाई साहब बिल्कुल पीछे ही पड़ जाएंगे। वो आपको डराएंगे कि ये ले लो वो ले लो, ऐसा नहीं करोगे तो ऐसा होगा, भीड़ है आपको टिकट नहीं मिलेगा, मतलब हर तरह की वो आपके साथ कोशिश करेंगे। ऐसी कोई भी बात नहीं है। गोंडोला के रेट जो है बिल्कुल फिक्स हैं, उनमें ये एजेंट कुछ भी नहीं कर सकते। इसकी टिकट अगर आपको बुक करनी है तो ऑनलाइन कीजिए J K cable car dot P A Y U dot in. पहले ही एडवांस में टिकट बुक करा कर रखें तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। हाँ, गर्मियों के समय थोड़ी बहुत भीड़ हो जाती है, तो इसलिए आप सुबह जल्दी उठिए और लाइन में लगकर टिकट ले लीजिए अगर ऑनलाइन बुक नहीं कराया है तो।
gulmarg गोंडोला दो फेजों पर चलता है। अगर आप ऑनलाइन बुक नहीं कराते तो यहीं से फेज़ वन का आपको टिकट मिल जाएगा। इसका किराया है सात सौ चालीस रुपये। तीन साल से छोटे बच्चों का बिल्कुल फ्री है। अब जब ऊपर आप पहुंच जाओगे तो वहीं से फेज़ टू का टिकट आपको मिल जाएगा, उसका किराया है नौ सौ पचास रुपये। ये दोनों तरफ मतलब जाने और आने का टिकट है। टिकट तीन घंटे तक यहाँ पर वैलिड रहता है। अब आप शायद फेज़ वन और टू में कंफ्यूज हो गए हों तो चलिए थोड़ा क्लियर कर देते हैं। ये देखिए, यहीं सी लेवल से छब्बीस सौ मीटर की हाइट से ये गोंडोला शुरू हो रहा है। ये ढाई किलोमीटर लंबा जो है ना, यही फेज़ वन है जो गुलमर्ग से शुरू होकर कोंगडोर की तीन हज़ार अड़सठ मीटर की ऊंचाई तक आपको पहुंचा देता है। दोस्तों ये ऊंचाई थोड़ी बहुत कम या ज़्यादा हो सकती है, तो एडजस्ट कर लेना, क्योंकि कहीं पर कुछ लिखी है कहीं पर कुछ। यहाँ कोंगडोर स्टेशन पर फेज़ वन कंप्लीट हो रहा है। फेज़ टू के बारे में हम आपको आगे बताएंगे, पहले फेज़ वन के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। तो देखिए, इसकी जो टाइमिंग है वो है गर्मियों में सुबह नौ से शाम के पाँच बजे तक और सर्दियों में सुबह दस से शाम के चार बजे तक। इस फेज़ वन में उन्नीस टावर लगे हैं, जिस पर छत्तीस केबिन या डिब्बे चलते हैं जिसमें आप बैठते हैं, और एक केबिन में जो है छः व्यक्ति बैठ सकते हैं एक बार में। इस ढाई किलोमीटर लंबे केबल कार या रोपवे को ऊपर पहुंचने में टाइम लगता है नौ मिनट का। फेज़ वन पर उतरने के बाद आपको बहुत सारी एडवेंचर एक्टिविटी वहां पर करने को मिल जाएगी, जैसे स्कीइंग या स्केटिंग या स्लेज वगैरह करते हैं तो उसके एक घंटे के करीब पाँच सौ रुपये लगेंगे। बताने को तो वो बहुत ज़्यादा बताएंगे, पर आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। बर्फ़ पर आप गाड़ी दौड़ाना चाहते हैं जैसे सिनो स्कूटर, सिनो मोबाइल या ए टी वी बाइक, तो यहाँ उसके लिए चार पॉइंट बने हुए हैं। कुल मिलाकर कुल मिलाकर नौ किलोमीटर वो आपको घुमाएंगे। तो के वन के बारह सौ रुपये हैं, जिसमें आप पीछे बैठोगे और वो ड्राइवर चलाएगा उसको। के टू के सत्रह सौ रुपये हैं, बस उसमें आप आगे बैठकर उसको चलाओगे और ड्राइवर बैठेगा पीछे। वो पीछे इसलिए बैठेगा कि ऐसा थोड़ी आपको अकेले जाने दे। अरे भैया इतनी महंगी उसकी बाइक है, अगर आपने उड़ा दी, कुछ धूम वाला एक्शन कर दिया तो उसका तो खेला ही ख़राब हो जाएगा ना, कहीं आप ठोक ठाक ना दो, इसलिए वो पीछे बैठा रहता है। अगले पॉइंट के थ्री तक घूमने का चार्ज है बाईस सौ रुपये और के फोर का है साढ़े तीन हज़ार रुपये। दोस्तों अगर आपकी सौदेबाजी करने की क्षमता अच्छी है ना तो ये रेट कम भी हो जाएंगे। बाकी ए टी वी वाले से बात कर लेना कि यार कुछ ऊपर नीचे कर दो यार। गुलमर्ग के गोंडोलों को बनाने की परमिशन दी गई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में, लेकिन नब्बे के दशक में आतंकवाद बढ़ने की वजह से इसका काम रुका रहा। अब नब्बे के दशक में कश्मीर में क्या हुआ था ये सब जानना है तो कश्मीर फाइल्स मूवी देखिए, सब कुछ पता चल जाएगा। विवेक अग्निहोत्री की ये बहुत अच्छी फिल्म है जो आपको अंदर से हिला कर रख देगी। जब आतंकवाद कम होने लगा तो गोंडोला पर दोबारा काम शुरू हुआ और एक मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को इस फेज़ वन का काम पूरा हो गया।
दोस्तों अगर आप दिसंबर लास्ट से फरवरी के बीच आ रहे हैं तो फेज़ वन पर ही आपको काफ़ी सारी बर्फ़ मिल जाएगी। अगर आपका बजट कम है तो ऊपर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसी पर घूम फिर कर नीचे चले जाइए। लेकिन अगर गर्मियों में आ रहे हैं तो इसके लिए आपको बर्फ़ देखनी है तो आपको जाना होगा फेज़ टू पर। वहाँ अप्रैल से जून तक भी आपको बर्फ़ देखने को मिल जाएगी। लेकिन सर्दियों में जब ज़्यादा स्नोफॉल हो जाती है या फिर मौसम ख़राब हो जाता है तो इस फेज़ टू को जो है बंद कर दिया जाता है जब तक मौसम साफ़ नहीं होता। अब हम फेज़ टू की ओर चल रहे हैं, जिसका टिकट यहीं फेज़ वन के एंड पर आपको मिल जाएगा। इसका चार्ज है नौ सौ पचास रुपये, मतलब दोनों फेज़ों पर जाने और आने का टिकट आपको पड़ेगा सोलह सौ नब्बे रुपये में, फेज़ वन और फेज़ टू। ये गर्मियों में सुबह दस से शाम के चार बजे तक और विंटर में साढ़े दस से साढ़े तीन बजे तक ये आपको खुला हुआ मिल जाएगा। वापसी में जब एक साथ नीचे आते हैं ना सब, तो थोड़ी भीड़ हो जाएगी, इसलिए तीन बजे तक आप वापस के लिए गोंडोला के पास पहुंच जाइए। फेज़ टू कोंगडोर की तीन हज़ार अड़सठ मीटर की ऊंचाई से शुरू होकर अफरवात की तीन हज़ार नौ सौ अड़तालीस मीटर तक जाता है। ये कहीं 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 पर ये ऊंचाई थोड़ी बहुत ऊपर नीचे लिखी है। ढाई किलोमीटर लंबा ये रोपवे उन्नीस टावरों को पार करता हुआ बारह मिनट में आपको ऊपर फेंक देगा, मतलब ऊपर पहुंचा देगा। इसमें नब्बे केबिन है और एक घंटे में छह सौ व्यक्तियों को ऊपर ले जाने की क्षमता है। फेज़ टू अट्ठाईस मई दो हज़ार पाँच को बनकर तैयार हुआ था। ये फेज़ टू के समानांतर आपको चेयर लिफ्ट दिखाई दे रही होगी। हमने कहा था कि भाई इसमें भी हमें बैठा दो यार, उन्होंने कहा कि ऐसा ना होता, ये स्कीइंग करने और सीखने वालों के लिए ही है। चेयर लिफ्ट में खुले में पैर लटका कर बैठने की इच्छा यहाँ पर हमारी अधूरी हो गई, लेकिन ये पूरी हुई हमारी उत्तराखंड के ओली में। भाई साहब ओली भी बड़ा खूबसूरत और फेमस है गुलमर्ग की तरह। ये भी अपनी स्कीइंग और केबल कार के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। गुलमर्ग की चेयर लिफ्ट जो है दो हज़ार ग्यारह में बनकर तैयार हुई थी। विंटर में यहाँ पर इंटरनेशनल खेल और स्की कंपटीशन भी होते हैं। ये कोंगडोर से शुरू होकर मैरी सोल्जर नाम की पहाड़ी तक जाती है। ग्यारह मिनट में आपको ये ऊपर छोड़ देगी। इसमें नब्बे चेयर लिफ्ट लगी हैं, जिनका किराया है साढ़े तीन सौ रुपये। सुबह ग्यारह से शाम के तीन बजे तक ये खुला रहता है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि अगर वीडियो से रिलेटेड कोई फिल्म होती है तो हम जो है उसको भी बताने की कोशिश करते हैं। तो चेयर लिफ्ट और स्कीइंग से रिलेटेड एक फ्रोजन नाम की मूवी है, उसको देख लोगे तो भाई साहब इसमें बैठने से पहले आप कई बार सोचोगे। दोस्तों मैं डरा नहीं रहा, ये रोपवे और चेयर लिफ्ट पूरी तरह से सुरक्षित है, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं होगी। देखिए मूवी देखने में अच्छी है इसलिए मैंने आपको ये बता दिया, अब आप इसको देखो या ना देखो आपकी मर्जी, पर ये गुलमर्ग पूरी तरह से सेफ है। कहीं आप फिल्म देख के डर जाओ कि हम ना बैठेंगे इसमें। अब हम फेज टू के टॉप पॉइंट तक पहुंच चुके हैं। इसके ऊपर कोई भी जो है रोपवे नहीं है, यही लास्ट है। देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा है ये, पहाड़ों पर बर्फ, वाकई स्वर्ग और जन्नत सी फीलिंग आ रही है।
खैर हम ऊपर गए तो नहीं स्वर्ग में, पर यहाँ पर हम कल्पना कर सकते हैं। मन करता है कि इन खूबसूरत वादियों को यूं ही देखते रहे, लेकिन इस शानदार व्यू पर बुरी नज़र रखने वाला अपना नालायक पड़ोसी भी यहाँ से कुछ ही दूरी पर है। नाम बताने की ज़रूरत है क्या? अरे वही भिखारिस्तान, आतंकिस्तान, मतलब पाकिस्तान। खैर इन शानदार नज़ारों के बीच उसकी बात करके हम मज़ा ख़राब नहीं करना चाहते, इसलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों फेज टू से हेली स्कीइंग भी होती है। अरे वो देखा होगा ना आपने कि हेलीकॉप्टर पहाड़ पर उड़ता है और उसमें से लोग छलांग मारकर नीचे पहाड़ों की ढलानों पर फिसलते हुए आते हैं स्कीइंग के द्वारा। ये होती है चार हज़ार सात सौ पैंतालीस मीटर की हाइट से। तो भैया ये हमारे तुम्हारे बस की बात ना है, बहुत ज़्यादा एडवेंचर्स और महंगी है, इसलिए हम इसको यहीं पर रोक देते हैं, ठीक है ना। गुलमर्ग को और ज़्यादा विकसित करने के लिए, टूरिस्ट को और ज़्यादा फैसिलिटी देने के लिए मास्टर प्लान दो हज़ार बत्तीस पर यहाँ पर काम चल रहा है। दो हज़ार आठ में गुलमर्ग एवलांच सेंटर यहाँ पर शुरू किया गया था। ये बताता है कि स्कीइंग करने के लिए कब मौसम ठीक रहेगा, बर्फ़ का तूफान तो नहीं आएगा, मतलब कि प्रकृति से रिलेटेड अगर मौसम में कुछ हलचल होती है तो ये उसकी जानकारी देता है। हर साल मार्च में यहाँ पर विंटर फेस्टिवल भी मनाया जाता है, तो अगर आप मार्च में आ रहे हैं तो यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो चले अब आपको अफरवात पहाड़ी के तलहटी में बनी एक जमी हुई झील की ओर लेकर चलते हैं। ये गोंडोला फेज टू से तीन किलोमीटर की दूरी पर है, जिसको कहते हैं अलपाथर लेक या फ्रोजन लेक, मतलब जमी हुई लेक। क्योंकि नवंबर से मार्च तक इसमें जो पानी है वो इतना ज़्यादा जम जाता है कि आप इस पर चल फिर सकते हैं। लेकिन कोशिश मत करना यार, कभी नीचे फिसल जाओ या गिर जाओ तो फिर कहोगे कि इसने बोला था इसे सजा दो। अबे भैया मैंने मना करा ना, मत चलो। बाकी मौसम में भी बर्फ़ के टुकड़े यहाँ पर तैरते हुए आपको मिल जाएंगे। अलपाथर लेक जो है सी लेवल से चार हज़ार पाँच सौ ग्यारह मीटर की हाइट पर है। सर्दियों में इसका रास्ता काफ़ी कठिन हो जाता है क्योंकि या तो स्नोफॉल हो रही होती है या बर्फ़ नीचे पड़ी हुई होती है। आपको यहाँ तक पैदल ही जाना होगा, मतलब तीन घंटे में आप आराम से लौट फेर कर लोगे तीन किलोमीटर की। पेट पूजा कर कर ही चले या फिर अपने साथ बैग में कुछ चीज़ें रख लेना खाने पीने की, क्योंकि ऊपर ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है जहाँ पर आपको कुछ सामान मिल जाए खाने के लिए। और कैंपिंग बिल्कुल भूल कर भी मत करना, यहाँ पर कैंपिंग अलाउ नहीं है। गोंडोला से नहीं जाना, नीचे गुलमर्ग से जो ट्रैक करके जाने की इच्छा है तो भाई साहब ये पड़ेगा तेरह किलोमीटर, लेकिन एल ओ सी पास होने के कारण जो है कुछ ही किलोमीटर तक गाड़ी जा पाएगी, उसके बाद भी आपको पैदल ही जाना होगा। और हाँ, अकेले जाने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें, कोई लोकल गाइड ज़रूर कर लेना, अच्छा रहेगा, कहीं कहीं आप भटक ना जाओ, क्योंकि भैया यहाँ से पाकिस्तान पास में है और मान लो एक परसेंट अगर आप भटकते भटकाते हुए सीमा पार करके पाकिस्तान पहुँच गए तो भैया फिर क्या होगा मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है।
हैं, अगर जानना है तो दीवार फिल्म देख लीजिए, उन्नीस सौ इकहत्तर देख लीजिए, इस तरह की काफ़ी सारी मूवी में आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा अगर यहाँ वहाँ जाने की इच्छा है तो। ठीक है, तो मत जाइएगा भाई साहब, कह रहा हूँ मैं, अपने भारत ही बेस्ट है, भारत में रहो। कुछ दूरी तक घोड़े भी जाते हैं, लेकिन वो जो है एक निश्चित दूरी पर जाकर रुक जाएंगे, उसके बाद जो है आपसे कहेंगे कि जाओ, खुद ही जाओ। लेकिन अगर आपको यहाँ पर जाना ही है इस झील तक, तो भैया सबसे अच्छा तरीका वही है, gulmarg gondola फेज टू से तीन किलोमीटर का ट्रैक करके वहाँ पर पहुँच जाइए और उसी दिन वापस आ जाना है आपको, रुकना नहीं है। चलिए अब हमें ठंड लगने लगी है, इसलिए गोंडोला फेज टू से नीचे की ओर चलते हैं। और चलते चलते गुलमर्ग में आने पर क्या सावधानी आपको रखनी है और क्या सामान चाहिए ज़रूरी, उसके बारे में थोड़ी बहुत बात कर लेते हैं। पहली बात तो कि पूरे जम्मू कश्मीर में आपका प्रीपेड सिम नहीं चलेगा, आपको पोस्टपेड सिम लेकर आना होगा। या अगर आप वहाँ से नहीं ला रहे हैं तो यहीं जम्मू कश्मीर में आकर ही कोई लोकल सिम ले लीजिए, सस्ते में मिल जाएगा। जियो और एयरटेल का चार सौ रुपये में, सस्ता क्या मतलब चार सौ रुपये में मिल जाएगा, जिसमें आपको इंटरनेट भी फ्री मिलेगा। दूसरा ये कि सर्दियों के अलावा गर्मियों में भी आ रहे हैं ना, तो थोड़े बहुत कुछ गर्म कपड़े ज़रूर साथ रखें, क्योंकि शाम के समय ठंड लगती है यार। तीसरी बात यह है कि जो भी आपको कुछ बीमारी हो या कुछ लगता हो कि आपको पहाड़ों पर जा जाकर ये हो जाता है, कुछ दिक्कत हो जाती है, तो उसकी दवाई ज़रूर रखें, जैसे सिर दर्द जैसे सर दर्द, बदन दर्द, उल्टी, गैस या जो भी आपको कोई दिक्कत हो वो दवाई रख लेना। इसके अलावा लिप बाम और चश्मे भी ज़रूर लेकर आएँ, क्योंकि जो है ना जब सूरज की किरण बर्फ़ से टकरा कर आपकी आंखों पर पड़ती है ना, तो भाई साहब बड़ी चुभती है वो, इसलिए चश्मे ज़रूर लगाना और लिप बाम भी रख लेना, क्योंकि बर्फ़बारी के दौरान जो है ये होठ और जो है चेहरा सारा बेकार हो जाता है, तो वैसलीन सैसलीन भी रख लेना। और सबसे ज़रूरी बात तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो है आपको खूब मोल भाव करना है, खूब सौदेबाजी करनी है, जितना हो सके उतना उनको खींच कर रेट नीचे ले आइए। अब हम नीचे आ चुके हैं तो गुलमर्ग में जनवरी दो हज़ार बाईस में यहाँ पर जो एक कमाल की चीज़ बनी थी ना, उसको देख लेते हैं। वो है इग्लू कैफ़े, जिसको बर्फीला रेस्टोरेंट भी हम कह सकते हैं। इसके मालिक ने दावा किया था कि ये पूरी दुनिया में सबसे बड़ा इग्लू कैफ़े है जो पूरी तरह से बर्फ़ से बना हुआ है। यहाँ पर मेज और कुर्सी तक बर्फ़ की बनी थी। ये साढ़े सैंतीस फीट ऊंचा और साढ़े चवालीस मीटर चौड़ा है। इससे पहले ये रिकॉर्ड नाम था स्विट्जरलैंड के इग्लू कैफ़े का। गुलमर्ग के इस कैफ़े में दस बर्फ़ की टेबल बनी हुई है और एंट्री फीस करने की और एंट्री करने की फ़ीस थी दो सौ रुपये। बाकी खाने पीने के आपको अलग से यहाँ से चार्ज देना था। देखिए ऐसा नहीं है कि ये सर्दियों में हमेशा ही बनाया जाता रहा है, इससे पहले ये बस एक बार बना है। मार्च के समय यहाँ पर गर्मी बढ़ जाती है तो ये पिघल जाता है। तो अगर आप जनवरी या फरवरी में यहाँ गुलमर्ग में आ रहे हैं तो एक बार चेक कर लीजिएगा कि इस बार इग्लू कैफ़े बना है या नहीं। दोस्तों गुलमर्ग के आसपास कुछ और जगह को हम यहाँ पर देख लेते हैं। अगर आपको ध्यान होगा तो मैंने टंगमर्ग में एक खूबसूरत जगह के बारे में जिक्र किया था, वो है द्रंग वाटरफॉल, जो कि गुलमर्ग से सोलह किलोमीटर और टंगमर्ग से साढ़े तीन किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ जाने का सबसे अच्छा जो मौसम है, जो समय है, वो है जनवरी में, क्योंकि इस दौरान ये वाटरफॉल जमा हुआ रहता है।
कितनी कमाल और खूबसूरत जगह है ये। जब यहाँ पर ज़्यादा स्नोफॉल हो जाती है तो टंगमर्ग से यहाँ तक पहुँचने वाला रास्ता बंद हो जाता है, इसलिए गाड़ी से आने से पहले लोकल वालों से पूछ लीजिए कि ये रास्ता खुला हुआ है या नहीं। ये सिंगल रोड है, सड़क पर बर्फ़ हो तो कार के पहियों पर चैन ज़रूर लगवा लेना, क्योंकि जो है वो फिसलने से बचाती है। और बाइक से आने से बचे, क्योंकि भैया बाइक दो पहियों की होती है, जिस कारण वो बहुत ज़्यादा रपटती है। लगवाने को उस पर भी जंजीर लगवा लोगे लेकिन वो आसानी से मिलेगी नहीं। तब भले ही कूल बनने के लिए वो आपको गाना याद आता रहेगा कि आज रपट जाए तो हमें ना बचाइयो, पर हालात तो ख़राब हो ही जाएंगे यार। पैदल भी अगर आप आ रहे हो ना तो ऐसे जूते लो जिससे कि बर्फ़ पर कम फिसलन हो। पैदल एक घंटे में आप यहाँ पर आराम से पहुँच जाओगे टंगमर्ग से। खाने पीने के नाम पर यहाँ पर बस एक दो ढाबे हैं जहाँ पर मैगी जैसी कुछ चीज़ें मिल जाएंगी। रात को स्टे करने के लिए कोई होटल नहीं है। ये देखिए, इसके पास एक पाइपलाइन फट गई थी तो उसका पानी जब बाहर आया तो वो किस तरह से बर्फ़ में कन्वर्ट हो गया, बदल गया, वो आप देख सकते हैं। गुलमर्ग से छः किलोमीटर की दूरी पर एक और जगह की बात करें तो वो है बाबा रेसी। सी लेवल से दो हज़ार एक सौ तैंतीस मीटर की हाइट पर बनी ये मुस्लिमों की दरगाह है। बताया जाता है कि बाबा रेसी पयमुद्दीन रेसी का ही नाम था। अंदर लकड़ी की कारीगरी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा एक बाज़ार और कुछ खाने पीने की दुकानें भी आसपास हैं। रात को रुकने के लिए एक छोटा सा गेस्ट हाउस भी बना है। इससे पहले कि हम गुलमर्ग घूमने के कुल खर्चे की बात करें, यहाँ घूमने का बेस्ट टाइम देख लेते हैं कि आपको यहाँ पर कब आना है। तो देखिए, सीधा साधा हिसाब है, अगर आपको स्नोफॉल देखनी है तो मिड दिसंबर से फरवरी तक आपके लिए बेस्ट मौसम है। इस दौरान यहाँ दबा के तगड़ी बर्फबारी होती है। लेकिन इस टाइम दिक्कत ये हो सकती है कि अगर ज़्यादा बर्फ़ पड़ गई ना तो हाईवे और फ्लाइट सब बंद हो जाते हैं, जिस कारण आप कश्मीर में फंसे रह जाओगे कुछ दिनों के लिए जब तक वो साफ़ नहीं होता है। लेकिन भाई साहब, इन खूबसूरत वादियों के बीच फंसे रहने का बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। जैसे कि हम हम फंस गए थे, क्या क्या हुआ था हमारे साथ वो सीज़न वन में आपको पता चल जाएगा, जिसके हमारे सत्ताईस एपिसोड हैं। अगर आपको और ज़्यादा जानने की इच्छा है तो उनको देख लीजिए। इसके अलावा मार्च अप्रैल महीने में भी गुलमर्ग गोंडोला के फेज़ वन और टू पर आपको बर्फ़ देखने को मिल जाएगी। मई जून में बर्फ़ देखनी है तो आपको फेज़ टू पर जाना होगा, नीचे स्नो नहीं मिलेगी। गुलमर्ग में गर्मियों में जो नीचे का मैदान है ना, वो पूरी तरह से हरियाली और फूलों से जो है भरा हुआ रहता है। जुलाई अगस्त मानसून का सीजन होता है, पर बाकी हिस्सों के मुकाबले यहाँ पर मानसून में इतनी ज़्यादा बारिश नहीं होती। इन महीनों में जो है आपको हरियाली और ज़्यादा बढ़िया मिलेगी। अब आगे का महीना है सितंबर और अक्टूबर। तो भाई साहब, अगर आपको कश्मीर के सेब देखने हैं, पेड़ों पर लगे हुए सेब कश्मीर के लाल लाल, तो सबसे बढ़िया समय यही है सितंबर और अक्टूबर का। नवंबर में ठंड बढ़ने लगती है, लेकिन आपको स्नोफॉल उस दौरान नहीं मिलेगी। बाकी सब महीनों की बात तो हमने कर ली, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि कब आना है।
दोस्तों अब लास्ट में चलते चलते गुलमर्ग घूमने के कुल खर्चे के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए इसमें हम केवल गुलमर्ग घूमने का खर्च जोड़ेंगे। दिल्ली या जम्मू से कश्मीर कैसे पहुँचे, कितना रुपया लगेगा, इसके बारे में हम एपिसोड एक में बता चुके हैं, तो उसके खर्चे को हम यहाँ पर ऐड नहीं करेंगे। फिलहाल दो दिन और एक रात गुलमर्ग घूमने के कितने रुपए हमारे लगेंगे उसके बारे में देख लेते हैं। तो श्रीनगर से गुलमर्ग जाना आना और एक रात रुकने के लिए प्राइवेट टैक्सी का हमने चार्ज मान लिया तीन हज़ार रुपये। और सस्ता चाहिए तो श्रीनगर से शेयरिंग टैक्सी कर लीजिए, दो सौ आना और दो सौ जाना, तो इसका हुआ चार सौ रुपये। अब हम गुलमर्ग पहुंच गए तो वहाँ पर एक रात होटल के रुकने का हमारा किराया लगा करीब दो हज़ार रुपये। खाने का हम यहाँ पर मान लेते हैं एक हज़ार रुपये। गोंडोला का टिकट आपके ऊपर डिपेंड है कि आप फेज वन तक जाना चाहते हैं या टू भी आपको कवर करना है। तो अगर फेज़ वन पर जाना है तो सात सौ चालीस रुपये और टू पर जाना है तो नौ सौ पचास रुपये। अब हम यहाँ पर आए हैं तो यार फेज़ टू पर भी जाना ज़रूरी है, क्योंकि ऊपर जो है आपको और ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। तो हम फेज़ वन और फेज़ टू दोनों का जोड़ते हैं तो वो बैठता है सोलह सौ नब्बे रुपये। स्कीइंग, घुड़सवारी या अन्य एडवेंचर एक्टिविटी को अगर हम जोड़ते हैं तो उसका लग जाएगा बारह सौ रुपये के आसपास। इन सबको जोड़ें तो प्राइवेट टैक्सी से हमारा घूमने का खर्चा आया गुलमर्ग का एक रात दो दिन का, वो है आठ हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये। अगर शेयरिंग टैक्सी से आते हैं तो ये बजट थोड़ा सा और कम हो जाएगा, वो हो जाएगा छः हज़ार दो सौ नब्बे रुपये। ठीक है ना भाई। अगर आप गुलमर्ग पैकेज करके भी घूमते हैं ना तो दो व्यक्तियों के लिए दस से बारह हज़ार रुपये में आप जो है आराम से यहाँ पर गुलमर्ग घूम लोगे पैकेज में। दोस्तों ये कोई बिल्कुल फिक्स रेट नहीं है, ऐसा नहीं है कि हमने जो बता दिया वही पत्थर की लकीर है। अरे भैया ऊपर नीचे इसमें हो सकता है, वो डिपेंड करेगा कि आप कौन से मौसम में आ रहे हो, होटल कहाँ और कौन सा लेते हो, सौदेबाजी या मोल भाव करने की आपकी कैसी क्षमता है, मतलब जैसी सुविधा वैसे रुपए खर्च करने का तो आप कितना भी कर लो यार, सब आपके जो है बजट के ऊपर डिपेंड है। हमने यहाँ एक मीडियम वाला बजट बताया है जो ना ज़्यादा ऊपर है और ना ज़्यादा नीचे है, तो मतलब नब्बे परसेंट तक ये ठीक है, बाकी सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड है। तो दोस्तों ये थी अपनी गुलमर्ग की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको कुछ ना कुछ तो जानने को मिला ही होगा यार, हमने इतनी मेहनत जो की है इसमें अगर कुछ गलती हो गई हो, कहीं कुछ छूट गया हो या जोड़ घटाने में कुछ इधर उधर हो गया हो तो उसके लिए एडवांस में सॉरी। अगर आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो, शिकायत हो या कुछ भी आप पूछना या बताना चाहते हैं तो कमेंट में लिख दीजिए। तो चलिए मिलते हैं कश्मीर सीजन टू के एपिसोड चार में, जिसमें हम पहलगाम के बारे में जानेंगे और वहाँ अमरनाथ से रिलेटेड भी कुछ जानकारी देंगे, क्योंकि भैया अमरनाथ की यात्रा का एक रास्ता जो है पहलगाम से भी जाता है, तो उसके बारे में भी थोड़ा सा अपडेट करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।
स्कीइंग सीखने की बहुत इच्छा है पर होती नहीं।
तो जी हाँ दोस्तों, इस टाइम अबे भाई कहाँ बढ़ रहा है, पूरा कश्मीर जो है टूरिस्ट से भरा पड़ा है।
उसमें हम गए थे कि भैया मैं रूम दे दो, बोला कि भाई साहब एक ही रूम खाली है, रूम तो आपको मिल जाएगा। मैं कहा भाई कितने का मिलेगा? बोला कि नौ हज़ार। मैं कहा नौ हज़ार रूम दे रहे हो या कुछ और भी दे रहे हो?